Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello guys, आप सब कैसे हो? वेलकम बैक आपका अपना channel chemistry point by VISHALSONI। बच्चों, आज का हमारा टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। पिछले जो टॉपिक में मैंने आपको पढ़ाया था लॉग और एंटी लॉग सिखाया था बहुत बहुत ज़्यादा इजी ट्रिक के अनुसार। आई होप आपको मेरी वीडियो देखने से लॉग और एंटी लॉग निकालना आ गया होगा, ठीक है। और उससे पहले बच्चों मैंने, अ, इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंस करवाया था, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे बच्चों पार्ट टेंथ में टॉपिक, जो कि हमारा जो सेल है वो सेम कंडीशंस पे रहकर किस तरह अपना, अ, मेटल बनाएगा या इलेक्ट्रोलाइटिक का कोई सॉल्यूशंस बनाएगा। उस कंसंट्रेशंस जो सेल होगा उसमें हमारी जो नर्न्स्ट इक्वेशंस होगी बच्चों एक्चुअली वो क्या होगी, ठीक है। तो लेट्स सी बच्चों, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला देता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करो और उसका बेल आइकन दबाओ, ठीक है। अगर आप बेल आइकन नहीं दबाओगे तो आप बच्चों नोटिफिकेशंस जो आता है वो आपके यूट्यूब में नहीं आएगा, ठीक है। अगर आप नहीं करोगे तो बच्चों आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो यूनिट चली हुई है आप पीछे रह जाओगे, ठीक है। तो लेट्स सी बच्चों, हम एग्जाम्पल के थ्रू आपको मैं सिखाऊंगा बहुत इजी ट्रिक के अनुसार। हम आज का टॉपिक बच्चों, अ, nernst equations and concentrations of cell, मतलब किसका कंसंट्रेशन होगा यहाँ, सेल का, ठीक है, which made up to same metal होगा, ठीक है, और इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन होगा उसके अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर, अ, एक्चुअली आप मान लीजिए कि मेरे पास कोई सॉल्यूशन है, मतलब अपन एक सॉल्यूशन लेते थे ना एनोड और कैथोड का, कौन सा सॉल्यूशन लेते थे, अ, जिंक का लेते थे, ठीक है। अब इसमें क्या होगा बच्चों, जो इसमें सॉल्यूशन है ना, जिंक क्या है हमारा सॉलिड है, मतलब जिंक अपने दो इलेक्ट्रॉन को लूज करके क्या बनाता है, एक्वस फॉर्म बनाता है। ये सॉलिड होगा, ये एक्वस हो गया, ठीक है। और साथ में बच्चों क्या लगेगा, ब्रिज लगेगा, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, ये क्या हो गया हमारा एनोड हो गया, मतलब ये कौन सी रिएक्शन होगी बच्चों, एनोड की रिएक्शंस होगी, ये एनोड के ऊपर कंसंट्रेशंस करेगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अ, पीछे, अ, मैंने बहुत कुछ बताया था कि जब रिएक्शंस करते हैं तो दो तरह की रिएक्शंस उसमें अपलोड की जाती हैं, एक जिंक की करते हैं और एक कैथोड की करते हैं, मतलब जिंक की और कॉपर की करते हैं। यहाँ एक्चुअली क्या होगा, यहाँ एक्चुअली क्या होगा, जो हमारा जिंक ही है ना, उसी को जिंक में कैथोड में अप्लाई किया जाएगा। मतलब इसने अपने दो इलेक्ट्रॉन को लूज करके वही दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके ये अपना कैथोड बनाता है। ठीक है, यहाँ लग जाएगा जिंक सॉलिड और यहाँ बन जाएगा एक्वस। ठीक है, एक चीज़ क्लियर हो गई। सेकंड बात क्या ध्यान रखोगे, जब इसका, किसका बच्चों, जब Zn और Zn2 positive मतलब एक्वस, ये कौन सी कंडीशंस का रहेगा, कौन सा कंसंट्रेशन रहेगा बच्चों, C1 concentration. पीछे इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट्स में बताया था, nernst इक्वेशंस में बताया था कि C1 और अपॉन में C2। आप मेरे पीछे वाली वीडियो देखो ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, यहाँ C1 होगा और यहाँ क्या लग जाएगा बच्चों हमारा C2। ठीक है, ये कौन सा कंसंट्रेशन होगा, C1, ये वाली कंडीशन C1 और ये C2। ठीक है, ये हमारी एनोड होगी और ये हमारी क्या होगी, कैथोड होगी। ठीक है, ये ऑक्सीडेशंस कराएगा और ये रिडक्शंस कराएगा। एक बात, सेकंड बात क्लियर होगी। थर्ड बात और देखो आप, थर्ड बात कौन सी है बच्चों, एक्चुअली क्या होगा जब C1 और C2 क्या है, दोनों डिफरेंट है। ठीक है, रिएक्शंस क्या है, सेम है। अगर बच्चों यहाँ रिएक्शन सेम है, अगर यहाँ कंसंट्रेशन सेम होती ना, तो ये सेल के ऊपर काम नहीं करता। ठीक है, क्या नहीं करता, सेल के ऊपर ये रिएक्शंस काम नहीं करती, बट ये काम करेगी। कैसे करेगी, क्योंकि इसकी रिएक्शंस तो सेम है बट इसका कंसंट्रेशन डिफरेंट है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, C one and C two are different cell, are different cell work. ठीक है, सेल जो है किस तरह ये अपना डिफरेंट वर्क के अनुसार काम करता है। ठीक है, रीज़न भी मैंने आपको बता दिया है क्यों काम करता है। देखो अगर ये रिएक्शन सेम है, अगर कंसंट्रेशंस भी बच्चों सेम होता तो ये सेल कोई भी वर्क काम नहीं करता। ठीक है, यहाँ क्या है, कंसंट्रेशन डिफरेंट है, C1 का कंसंट्रेशन कुछ है और C2 का कंसंट्रेशन कुछ है, मतलब हो गया डिफरेंट हो गया, रिएक्शन सेम है, कंसंट्रेशन डिफरेंट है। अगर यहाँ दोनों चीज़ सेम होती बच्चों तो हमारी जो सेल है वो काम करना बंद कर देता। ठीक है, अब इसी के बेस पे हम nernst इक्वेशंस कैसे सोल्व करते हैं, क्या आपको पता है nernst इक्वेशंस की रिएक्शंस क्या है, मतलब उसका हम nernst इक्वेशन जो होती है उसको हम कैसे डिफाइन करते हैं, प्लीज़ बताओ मेरे को, नहीं तो मेरे को तो बताना है आगे। Then बच्चों इतना आपको समझ में आया कि ये हमें क्या पता किया कि जो हमारी दोनों रिएक्शन सेम होगी, दोनों का कंसंट्रेशन सेम होगा, तो बच्चों हमारा जो सेल है वो काम करना बंद कर देगा। ठीक है, रिएक्शन सेम होनी चाहिए बट इनका कंसंट्रेशन जो है वो डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ इसकी नर्न्स्ट इक्वेशंस को कैसे सोल्व करेंगे। आप सभी को पता है बच्चों की नर्न्स्ट इक्वेशंस को कैसे सोल्व करते हैं। ओके, आप सभी को पता है कि नर्न्स्ट इक्वेशंस को कैसे सोल्व करते हैं। उसको हम कैसे डिफाइन करते थे बच्चों, ई सेल मतलब non standard cell is equal to upon में स्टैंडर्ड सेल, ऐसे डिफाइन करते थे। और इसकी वैल्यू क्या थी, zero point zero five nine upon में N log concentration of anode, concentration of anode upon में कंसंट्रेशन ऑफ कैथोड, ये अपन डिफाइन करते थे नर्न्स्ट इक्वेशंस में, ठीक है। ये इक्वेशंस कब फॉलो करेगी, जब हमारा टेम्परेचर 298 केल्विन के ऊपर बराबर होगा, ठीक है, तब जाके ये हमारी इक्वेशंस को, अ, फॉलो करेगी, ठीक है। अ, आपने एक चीज़ पढ़ी होगी बच्चों इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, मैंने पहले बताया हुआ था एक चीज़, अ, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के बारे में, ठीक है। अब हमें ये पता करना है कि जो इसका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड सेल है ना, एक्चुअली वो कितना होगा। कैसे पता करेंगे हम, इलेक्ट्रोड केमिकल सीरीज के अनुसार इसको डिफाइन करेंगे। किसको, ई नॉट सेल मतलब स्टैंडर्ड सेल को डिफाइन करेंगे। तो मैंने आपको बताया था बच्चों कि इलेक्ट्रोड केमिक इलेक्ट्रोड, अ, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बच्चों मैंने आपको, अ, कराई हुई है, आपको सभी को पता है, ठीक है। अ, ये हमें जानते थे कि इलेक्ट्रोकेमिकल मैंने सीरीज पढ़ाई थी। हमारी जो रिएक्शंस क्या है बच्चों, जिंक है, तो इसका हमें क्या निकालना है, अ, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालना है। उसको हम कैसे, अ, डिफाइन करेंगे, अ, देखो जरा, ये हमारे, अ, जेड एन टू पॉजिटिव अपने बच्चों इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज निकालना है। Z N two positive aqueous plus two electron ये अपने लूज करता है तो बनाता है हमारा बच्चों जेड एन सॉलिड, ठीक है। अब हमें क्या पता करना है बच्चों, इसका हमें, अ, इलेक्ट्रोड मतलब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को डिफाइन करना है, ठीक है। तो हम कैसे डिफाइन करेंगे, हमें बच्चों इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़, अ, मैंने बहुत अच्छे से शॉर्ट तरीके से समझाई थी। वहाँ बच्चों जिंक की जो वैल्यू आई थी हमारी, मतलब हमारा ई not, a, Z N upon में Z N dipositive is equal to जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के अनुसार इसकी जो वैल्यू आई थी वो बच्चों minus zero point seven six volt आई थी, ठीक है। ये आपको ध्यान आ गई होगी, पिछले वीडियो में आपने देखा होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है बच्चों, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की इसकी वैल्यू है, ठीक है। अब इसको बच्चों हम डिफाइन कैसे करेंगे, ठीक है। अ, आपको पता है, सभी को पता है कि हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे निकालते हैं। E naught cell is equal to E naught cathode माइनस में ई नॉट एनोड. मतलब यहाँ बच्चों आप एनोड भी लिख सकते हो और कैथोड भी लिख सकते हो, इससे हमें कोई मैटर नहीं है, हमें तो बस वैल्यू का पता होना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों एक चीज़ और आप ध्यान रखना कि हमारा जो ई नॉट कैथोड है और ई नॉट जो हमारा एनोड है वो तो दोनों बच्चों सेम है। जिंक की जो केमिकल सीरीज, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो वैल्यू आई है वो भी बच्चों सेम है, सेम होगी। एनोड की भी बच्चों इतनी होगी और कैथोड की भी बच्चों इतनी होगी। तो हम एक्चुअली क्या कर देंगे, minus zero point seven six minus, minus zero point seven six, ठीक है, ये प्लस हो जाएगा। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, E naught cell is equal to minus zero point seven six plus में zero point seven six is equal to zero, ठीक है। तो हमारी जो ई नॉट सेल की जो वैल्यू आई है वो कितनी आई है बच्चों, जीरो आई है। आप हमेशा ध्यान रखना बच्चों एक बात, इसी के बेस पे आपको न्यूमेरिकल मिल जाए तो बच्चों एक चीज़ ध्यान रखना, इलेक्ट्रोड स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी बच्चों, जीरो होगी, ठीक है। अब हम इसको नर्न्स्ट इक्वेशंस में पुट कर देंगे। कैसे करेंगे, नॉन स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड मतलब E cell is equal to standard electrode कितना है बच्चों, हमारा जीरो निकल के आया है, minus zero point zero five nine upon में एन, ठीक है, लॉग, और हमारा क्या है बच्चों, कंसंट्रेशन सी वन अपॉन में कंसंट्रेशन सी टू। इतना आपको समझ में आया यहाँ तक बच्चों, कोई दिक्कत आपको? I hope कोई दिक्कत नहीं होगी मेरे पढ़ाने से। मैं वन बाय वन एक एक स्टेप आपको क्लियर करता चला जाऊंगा, ओके। इतना आपको समझ में आया बच्चों। आप एक चीज़ और ध्यान रखना, जो हमारा कंसंट्रेशन सी वन एनोड है और जो हमारा कंसंट्रेशन सी टू कैथोड है, उसके ऊपर बच्चों, अ, अ, पावर कितनी आएगी, पावर मतलब स्टोइसोमेट्रिक कितनी आएगी वो हमें रिएक्शंस में पता चलेगा। देखो बच्चों, यहाँ हमारा जिंक है, यहाँ भी हमारा जिंक है और यहाँ भी हमारा जिंक है और यहाँ भी हमारा जिंक है। अब आप एक चीज़ बताओ, हाँ, इस जिंक के आगे बच्चों कोई भी डिजिट नहीं है, ना ही इसके आगे, इसके आगे, इसके आगे और ना ही इसके आगे। तो कोई भी डिजिट ना होने की वजह से इसकी जो पावर होगी बच्चों वो वन हो जाएगी, ठीक है। आप हमेशा ध्यान रखना बच्चों, अ, कोई भी स्टोइसोमेट्रिक आपको शो की जाएगी तो हमें पावर लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप पावर को शो नहीं करोगे तो आपका क्वेश्चंस को गलत माना जाएगा, ठीक है। आप, मैंने पिछले वीडियो में, अ, एक दो पहले जो वीडियो बताई थी सिल्वर के बारे में बताई थी, ठीक है। उसके सिल्वर में जो बच्चों, अ, आगे डिजिट नंबर था, ठीक है, ध्यान रखना आप। और जो हमारा जिंक है उसके आगे कोई पावर नहीं है तो उसकी वजह से मैंने यहाँ वन लगा दिया, ठीक है। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, ई स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड सेल तो जीरो आ गया, तो हमारा E cell is equal to zero point zero five nine upon में N log C one upon में सी टू। ठीक है, ये हमारी क्या आ गई बच्चों, ये हमारी आ गई Nernst equations of concentration of cell made of which same metal, ठीक है, और सेम इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, या आप बोल सकते हो बच्चों सेम एनोड और सेम कैथोड। ठीक है, दैट इज क्लियर। यहाँ तक बच्चों कोई प्रॉब्लम आई हो तो प्लीज़ कमेंट करना, बहुत ही इजी टॉपिक है, आप अच्छे से समझ सकते हो। ठीक है, और अब इससे आगे मैं वन बाय वन टॉपिक को क्लियर करता जाऊंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, शेयर करो। ठीक है, ये हमारी आ गई Nernst equations and concentrations of cell made up to same metal electrolytic solution, आप बोल सकते हो सेम कैथोड सेम एनोड। ठीक है, थैंक यू.